आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आपका प्रश्न है, स्पष्ट कीजिए कि कभी-कभी उस स्थान पर जहाँ गंदा पानी मल जल प्रबंधन के बाद नदी में डाला जाता है, वहाँ नदी के जल में झाग उत्पन्न होते क्यों दिखाई देते हैं? तो चलिए इस प्रश्न को हल करते हैं। ठीक है, तो दोस्तों आपने देखा होगा जो नदी, जो नाले होते हैं, ठीक है, बड़े-बड़े नाले होते हैं, उनसे जब पानी को बाहर निकाला जाता है तो पहले क्या होता है दोस्तों, बहुत सारे सीवेज पानी को सीवेज पानी को जो है थोड़ा शुद्ध करने के लिए प्लांट लगाए रहते हैं। उनमें से थोड़ी गंदगी हम क्या करते हैं, गंदगी को उन प्लांटों के प्लांट में क्या करा जाता है, पानी से अलग कर लिया जाता है, जिससे कि यह पानी जब नदियों में मिलाया जाए तो ये गंदगी जो है नदियों के पानी में ना मिले, जिससे नदियों का पानी ज़्यादा दूषित ना हो और जो नदी में जो जी जलीय जीव जंतु हैं, जलीय जीव जो रहते हैं, वे जीवित रह पाएँ। ठीक है, तो इस प्रकार का प्रबंध किया जाता है। परंतु जब दोस्तों ये पानी जब नदियों में छोड़ा जाता है तो वहाँ पे जहाँ पे भी ये पानी गिरता है तो वहाँ वहाँ पे क्या होता है, बहुत सारे झाग उत्पन्न होने लगते हैं। ऐसा क्यों होता है, यही हमसे प्रश्न पूछा है। तो इसको यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ उसका उत्तर। तो चूंकि दोस्तों जो गंदा पानी होता है जो कि घरों से निकलता है, ये जब मल जल प्रबंधन वाला जो जगह होती है वहाँ पे इसको ले जाया जाता है, तो ये जो गंदा पानी है इसमें बहुत सारे अपमार्जक, अपमार्जक क्या होते हैं, जो आप नहाने का साबुन है, ठीक है, डिटर्जेंट है, इसके अलावा फर्श को साफ करने के लिए जो भी आप प्रयोग करते हैं रसायन, ये सभी क्या हैं, अपमार्जक हैं। तो ये अपमार्जक उस पानी में बहुत अधिक मात्रा में घुले रहते हैं, ठीक है ना, ये सब अपमार्जक घुले रहते हैं। तो जब इसको हम क्या करते हैं, पानी, ये जो गंदा पानी है इसको मल जल प्रबंधन के बाद नदी में डालते हैं, तो चूंकि इसमें पहले से ही साबुन और ये डिटर्जेंट घुले हुए हैं, तो जब ये ऊपर से धार से, से काफ़ी ऊंचाई से जब ये नदी में गिराया जाता है तो वहाँ पे क्या होता है, बहुत सारे झाग खुद ब खुद उत्पन्न हो जाते हैं। आपने खुद भी देखा होगा जब आप डिटर्जेंट पाउडर को बाल्टी में घोलते हैं, उसको हाथ से हिलाते हैं तो वहाँ पे झाग उत्पन्न हो जाते हैं। तो यही प्रक्रिया दोस्तों यहाँ पे होती है। नदी में जब ये पानी को डाला जाता है नाले की, नाले में से, ठीक है, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा झाग अपने आप उत्पन्न हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि जो गंदा पानी उसमें अपमार्जक घुले रहते हैं और ये जो अपमार्जक हैं ये कभी भी नष्ट नहीं हो पाते हैं, ठीक है ना, क्योंकि ये, ये दोस्तों जीवाणुओं द्वारा भी इनका ये पूरी तरीके से नष्ट नहीं होते हैं। तो ये दोस्तों इसका, इस प्रश्न का मुख्य उत्तर है। आशा करता हूँ आपको ये समझ में आया होगा। ठीक है, धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।